सो हेलो गाइस, आज के इस वीडियो पे मैं आप सभी को कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊंगा जेपी सीमेंट और कोणार्क सीमेंट के बारे में। इन दोनों के बीच में एक बड़ा डिफरेंस आप सभी को बताऊंगा। इस वीडियो से आपको ये पता चल जाएगा कि आपको जेपी सीमेंट लेना चाहिए या आपको कोणार्क का सीमेंट लेना चाहिए, कौन सा दोनों में से बढ़िया होता है, किसकी क्वालिटी ज़्यादा बढ़िया है, प्राइस भी साथ में मैं आपको एक एग्जाम्पल के साथ बता दूंगा। तो वीडियो को एंड तक देखते रहो, ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल होने वाली है। तो चैनल में पहली बार आए हो तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो कि बाद में आप लोग भूल जाओगे। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो आज हम सबसे पहले इस वीडियो को प्राइस का ही नाम लेकर स्टार्ट करते हैं। देखो प्राइस का क्या डिफरेंस है इन दोनों के बीच में, इधर जेपी है इधर कोणार्क है। तो अगर हम बात करें प्राइस की तो जो जेपी है वो कोणार्क से महंगा है, ठीक है, बस एकदम साफ है। अगर आप कोणार्क का 12 फुटी लेते हो तो कम से कम आपको 640, इनफैक्ट और सस्ता भी मिल सकता है किसी किसी एरिया में। क्या होता है कि कहीं कहीं पर लोग जल जिनका जो एरिया होता है वो अपनी फैक्ट्री उनके पास होती है, या जिस भी मैन्युफैक्चरर जिस भी होलसेलर से लेते हैं तो वहाँ से जब लेकर आते हैं तो उनका भाड़ा कम पड़ता है, ठीक है, इससे जो जो रेट होता है वो कम हो जाता है। लेकिन कोई कोई इलाके में उन जहाँ से भी वो सामान लेकर आते हैं वो थोड़ा सा दूर होता है, जैसे भाड़ा उनको ज़्यादा लगता है, तो भाड़ा जो लगता है, जो भी ट्रांसपोर्टेशन चार्ज लगा है वो भी तो ऐड करके एक कस्टमर से ही लेगा, तो वहाँ वहाँ हो सकता है कि आपको प्राइस ज़्यादा देना पड़े। इसीलिए मैं बता रहा हूँ कि कम से एक अप्रॉक्सीमेटली प्राइस आपको छः सौ चालीस रुपये का मिलेगा, लेकिन हो सकता है कहीं कहीं पर आपको उससे भी कम मिल जाए। लेकिन अगर आप जेपी में वही सेम साइज़ का बारह फुट का साइज़ का लेते हो जेपी का, तो आपको वो साढ़े सात सौ रुपये का या फिर सात सौ साठ रुपये तक का मिल सकता है, ठीक है। अभी ये प्राइस अभी का मैं बता रहा हूँ, और फिर उसके बाद रेट बढ़ जाए या घट जाए तब तो तब देखा जाएगा। तो प्राइस में तो सबसे बड़ा डिफरेंस यही है कि जो जेपी है वो काफ़ी ज़्यादा महंगा है कोणार्क। तो बात यार अगर क्वालिटी की हो रही है तो देखो, अगर दाम ज़्यादा देना पड़ रहा है तो क्वालिटी भी आपको ज़्यादा मिलनी ही चाहिए, और अगर नहीं मिल रही है तो उसका मतलब बेकार कंपनी ले रहे हो। तो मैं आपको अब क्वालिटी बता देता हूँ। सबसे पहले मैं अपना ओपिनियन आपको दे ही देता हूँ कि मुझे कौन सा ज़्यादा बढ़िया कंपनी लगता है। देखो वैसे पहले ही बता देता हूँ, कोई भी मुझे पैसा नहीं मिला है इस वीडियो को बनाने के लिए, एक रुपया भी नहीं मिला है, तो उसके लिए कमेंट मत करना कि यार क्या तुझे कंपनी ने खरीद लिया, बिल्कुल भी नहीं। जो मुझे अच्छा लग रहा है, जो मेरे दुकान पे है प्रेजेंट टाइम पे, आप स्क्रीन पे देख सकते हो, बहुत ढेर सारे हैं और सिर्फ जेपी का ही है, उसके अलावा एक कोई कंपनी का नहीं है। तो मुझे ज़्यादा अच्छा जेपी का ही लगता है। और इसमें एक ऐसा फीचर है, एक ऐसा बेनिफिट आपको मिलता है जेपी की तरफ से, जो मैं भी आपको बताता हूँ, वीडियो को अंत तक देखते रहो, ठीक है। सबसे पहले क्वालिटी की बात कर रहे थे, तो क्वालिटी जो है वो बढ़िया जेपी की ही है। क्यों ऐसा कह रहा हूँ, क्योंकि देखो प्राइस तो आप ज़्यादा दे रहे हो, साथ ही साथ एक जो मजबूती होती है, इसमें क्या होता है सीमेंट के साथ साथ फाइबर भी पड़ा होता है, मिक्स होता है, जिससे कि टूटने का जो चांस होता है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है।
तो अब बात करें अगर बेनिफिट की कि जेपी हमें कौन सा बेनिफिट देता है जो कोणार्क नहीं देता है। देखो मैं जानता हूँ जो मैं करता हूँ, अगर आप मेरे शॉप से आकर लेते हो तो ये बेनिफिट मैं आपको ज़रूर दूंगा। हो सकता है कहीं कहीं पर आप अगर कम पैसा देकर आ गए हो तो शायद वो आपको वो पॉलिसी ना दे जो कि है रिटर्न पॉलिसी। हाँ, रिटर्न पॉलिसी होती है, मतलब एक्सचेंज पॉलिसी कह सकते हो, रिटर्न नहीं होता है। क्या होता है, अगर आप मेरे दुकान पे आते हो, आप एक चादर लेते हो या फिर सौ चादर लेते हो, उससे मुझे नहीं मतलब है, लेकिन उसको ले जाते वक्त या फिर आपको टांगते वक्त, मतलब जब छाते वक्त अगर वो टूट जाता है तो आप लेकर आओ मेरे पास, जो भी ट्रांसपोर्टेशन ट्रांसपोर्टेशन चार्ज होगा, आप जितना भी लेकर आओगे उसका खर्चा मैं नहीं दे पाऊँगा, लेकिन इतना कर पाऊँगा कि जो भी आप चादर टूटा वापस लेके आओगे उसके बदले में नया चादर आपको दे दूँगा और एक भी रुपया आपसे नहीं लूँगा, ठीक है। बाकी जो ठेला या गाड़ी जिस भी से भी लेकर आओगे वो तो आपका खर्चा लगेगा ही, लेकिन एक तरह से दिमाग लगाओ, कहाँ आपका कोणार्क अगर लेकर जाते हो तो अगर वो टूट जाता है, छः सौ रुपये का भी अगर मान लो आपने बारह फुटी चादर लिया, अगर वो टूट गया तो वो बेकार हो गया, एकदम से बेकार हो गया। आप वो ना बदलने का, आपको वो कूड़े का भाव है, उसको आप फेंक दो या फिर से पड़ा रहने दो। लेकिन जेपी में क्या, अगर वो टूट गया, सात सौ रुपये का जेपी का एक चादर है, आपने सौ रुपया और लगाकर उसको वापस लेकर आया ठेले के थ्रू और आपको एक नया चादर मिल गया, तो किस में ज़्यादा बेनिफिट है मुझे ये बताओ। आप सौ रुपये खर्च करके फिर से नया पा गए, वो छः सौ रुपया ही बेकार कर दिए। अगर आप लोग समझदार हो तो आप जेपी कंपनी का ही लोगे। मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, बाकी जो मुझे अच्छा लग रहा है वही सिर्फ आपको बता रहा हूँ, और मेरा काम है आपको सही चीज़ें बताना, ठीक है। भले ही कंपनी मुझे पैसा दे या ना दे, आपका फ़ायदा तो मेरा फ़ायदा। अब इन दोनों का फीचर मैं बता देता हूँ कि क्या-क्या फीचर मिलता है अगर आप कोणार्क या जेपी का लेते हो। तो जेपी का लो चाहे कोणार्क का लो, आपको जो थिकनेस मिलेगी इन दोनों चादरों में वो सिक्स एम एम की मिलने वाली है। साथ ही साथ जो चौड़ाई की जो चौड़ाई होती है, ठीक है, जो Cement chaddar का चौड़ाई होता है वो साढ़े तीन फुट का होता है। आप चाहे जेपी का लो, आप चाहे कोणार्क का लो। इसके अलावा दो ऐसे फीचर जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि ये वाटर प्रूफ है पहली बात तो, और दूसरा इसमें रस्ट नहीं लगने वाला है। अब अगर साइज़ की बात करें कि इन कंपनियों में से, मतलब इन दोनों कंपनी में कौन-कौन से साइज़ आते हैं, तो आपको छः, आठ, दस और बारह यही चार साइज़ आपको मिलेंगे। बाकी चौड़ाई तो मैंने आपको बता दी है, साढ़े तीन ही रहेगी जो फिक्स है। बाकी आप छः फुटी भी ले सकते हो, आठ ले सकते हो, दस ले सकते हो या फिर बारह ले सकते हो। उसके आगे का चादर नहीं आता है ना फिर उस साढ़े तीन से चौड़ा का आता है। तो ये था वीडियो, पसंद आए तो लाइक करना, और कुछ भी आपको यहाँ से इन्फॉर्मेशन मिली हो तो लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। चैनल पे पहली बार आओ तो सब्सक्राइब कर सकते हो। एक इंपॉर्टेंट चीज़ और, अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करते हो, आपका कोई भी क्वेश्चन होता है, कोई भी टॉपिक पर आप वीडियो देखना चाहते हो तो मुझे आप वहाँ बता सकते हो, ठीक है। तो वहाँ से मैं आपको रिप्लाई भी दे दूँगा तुरंत, और अगर हो सका तो वीडियो भी बना दूँगा। चलो ठीक है, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो।